नमस्कार दोस्तों, आज हम जानेंगे, सबसे पहले हम करा चुके हैं आदिकाल का प्रैक्टिस सेट, जो कि आपके 5 प्रैक्टिस सेट हमारे चैनल ss knowledge पर डाले जा चुके हैं, जहां पे आप प्लेलिस्ट में जाके वहां पे आप उन प्रैक्टिस सेट को लगा सकते हैं। वहीं चलते हैं आज और जानते हैं भक्ति काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो ये भक्ति काल का सबसे पहला प्रैक्टिस सेट है, जिसमें कि जानेंगे हम भक्ति काल का सामान्य परिचय, भक्ति काल का उद्भव कैसे हुआ, उसका विकास कैसे हुआ और दार्शनिक पृष्ठभूमि क्या थी। वहीं जानेंगे संत काव्य की विशेषताएं, इसके प्रमुख कवि एवं रचनाएं क्या हैं, सूफी काव्य उनकी विशेषताएं, प्रमुख कवि एवं रचनाएं क्या हुई। वहीं राम काव्य उसकी विशेषताएं क्या हैं, है ना, प्रमुख कवि एवं रचनाएं क्या हुई। उसी प्रकार से कृष्ण काव्य की विशेषताएं, प्रमुख कवि एवं रचनाएं क्या हैं, तो इनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहला प्रैक्टिस सेट है जिसका कि क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने दिया हुआ है कि इनकी उक्तियां ऐसी लुभावनी हुई या मन को भाने वाली हुई, कह सकते हैं कि इनकी उक्तियां ऐसी लुभावनी हुई कि बिहारी आदि परवर्ती कवि भी बहुतों का अपहरण करने का लोभ न रोक सके। आचार्य शुक्ल की उपयुक्त पंक्तियाँ किस कवि के लिए आई हैं? तो ये पंक्तियाँ हैं रहीम दास जी के लिए आई हैं। नेक्स्ट है, संसार का इन्हें बड़ा गहरा अनुभव था। ऐसे अनुभवों के मार्मिक पक्ष को ग्रहण करने की भावुकता उनमें अद्वितीय थी। आचार्य शुक्ल की उपयुक्त पंक्तियाँ किस कवि के लिए आई हैं? तो ये पंक्तियाँ हैं रहीम दास जी के लिए आई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मुस्लिम साम्राज्य दूर दूर तक स्थापित हो गया तब हिंदू जनता हताश, निराश एवं पराजित हो गई थी। पराजित मनोवृत्ति में ईश्वर की भक्ति की ओर होना स्वाभाविक था। इस प्रकार का कथन किसका है? तो इस प्रकार का कथन, यह कथन है आचार्य शुक्ल जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सगुणोपासक भक्त भगवान के सगुण और निर्गुण दोनों रूपों या दोनों रूप मानता है, सगुण और निर्गुण, पर भक्ति के लिए सगुण रूप ही स्वीकार करता है, निर्गुण रूप ज्ञान मार्ग के लिए छोड़ देता है। तो यह कथन किस आलोचक का है? तो इस प्रकार का कथन भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है। तो जानेंगे इस सीरीज में जो कि विभिन्न गवर्नमेंट एग्जाम से जैसे कि DSSSB, NVS, KVS आदि जो कि हिंदी से संबंधित TGT हो या PGT हो, उन में ये प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं जो कि देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदुओं में मुसलमानों से लोहा लेने की शक्ति नहीं थी। वे मुसलमानों को ना तो पराजित कर सकते थे और ना अपने धर्म की अवहेलना सहन कर सकते थे। इस असहाय अवस्था में उनके पास ईश्वर से प्रार्थना करने के अतिरिक्त अन्य कोई साधन नहीं था। तो यह कथन किस आलोचक का है? तो उपयुक्त प्रकार का कथन जो है यह डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी का है। किसका? डॉक्टर रामकुमार वर्मा जी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोवैज्ञानिक तथ्य के अनुसार हार की मनोवृत्ति में दो बातें संभव हैं। मनोवैज्ञानिक तथ्य के अनुसार हार की मनोवृत्ति में दो बातें संभव हैं, या तो अपनी आध्यात्मिक श्रेष्ठता दिखाना या भोग विलास में पड़कर हार को भूल जाना। भक्तिकाल के लोगों में प्रथम प्रकार की प्रवृत्ति पाई जाती है। प्रस्तुत कथन किसका है? तो इस प्रकार का कथन किसका है? तो यह कथन बाबू गुलाब राय जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति भावना पराजित मनोवृत्ति की उपज नहीं है और न ही इस्लाम धर्म की बलात् प्रचार के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुई है। तो उपयुक्त पंक्तियां किस साहित्यकार की हैं? तो ये पंक्तियां हैं आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की। अगला प्रश्न है, भक्ति आंदोलन के उद्भव का कारण और उसके मानने वाले विद्वान का असंगत क्रम है। तो असंगत क्रम क्या है या गलत कथन क्या है? मार्क्सवादी प्रभाव डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का, तो यह गलत कथन है। जबकि भक्ति आंदोलन के उद्भव का कारण, भक्ति आंदोलन के उद्भव कारण और उसके मानने वाले विद्वानों का अगर संगत कथन या सही की बात करें तो ईसाई प्रभाव जॉर्ज ग्रियर्सन का, वहीं मुस्लिम प्रभाव आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी और स्वाभाविक विकास जो है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का देखा जाता है। जबकि मार्क्सवादी प्रभाव मुक्तिबोध ने माना है। किसने? मुक्तिबोध ने, गजानन माधव मुक्तिबोध जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रमुख संप्रदाय उनके प्रवर्तक का असंगत क्रम क्या है? तो सबसे पहले बात करते हैं कि ब्रह्म संप्रदाय की। तो ब्रह्म संप्रदाय असंगत क्रम है जिसका कि शंकराचार्य गलत है। ब्रह्म संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं मध्वाचार्य। कौन? मध्वाचार्य। वहीं श्री संप्रदाय के प्रवर्तक श्री रामानुजाचार्य, वहीं रुद्र संप्रदाय के प्रवर्तक विष्णु स्वामी, सनकादि संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं निम्बार्काचार्य। अगला क्वेश्चन है, भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद, प्रगट किया कबीरन सात दीप नौखंड। भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद, प्रगट किया कबीरन सात दीप नौखंड। तो उपयुक्त पंक्तियाँ किसके द्वारा रचित हैं? तो डॉक्टर सत्येंद्र के द्वारा उपयुक्त पंक्तियाँ रचित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के प्रमुख भक्त विसोबा, महाराष्ट्र के प्रमुख प्रमुख भक्त हुए कौन? विसोबा खेचर। इनके परम शिष्य नामदेव ने मराठी भाषा में अभंगों की रचना की थी। किसमें? मराठी भाषा में अभंगों की रचना की थी। निम्नलिखित में से कौन सा पद उनके द्वारा रचित नहीं है? तो बात कर लेते हैं इन पदों की। तो देहा भीतरी श्वास है, श्वास भीतर जीव और जीवे भीतर वासना, किस विध पाइए पीव। तो यह पंक्ति इनके द्वारा रचित नहीं है, जबकि रचित पंक्तियां कौन सी हैं? आपका आंसर हो जाएगा द. जबकि रचित पंक्तियां कौन सी हैं देख लेते हैं कि माई न होती बाप न होते, माई न होती बाप न होते, कर्म न होता काया, हम नहीं होते तुम नहीं होते, कौन कहाँ ते आया। तो इस प्रकार की पंक्ति किसकी है? यह महाराष्ट्र के प्रमुख भक्त विसोबा खेचर के परम शिष्य नामदेव ने मराठी भाषा में अभंगों की रचना की थी। अर्थात इस प्रकार से अभंगों की रचना की जाती थी। तो उनके पद या उनके द्वारा रचित जो पंक्तियां हैं, सबसे पहली है माई न होती बाप न होते, कर्म न होता काया, हम नहीं होते तुम नहीं होते, कौन कहाँ ते आया। नेक्स्ट पंक्ति है, पांडे तुम्हारी गायत्री लोधे का खेत खाती थी। पांडे तुम्हारी गायत्री लोधे का खेत खाती थी, लेकर ठेंगा टंगरी तोरी लंगत लंग आती थी। वहीं नेक्स्ट पंक्ति जो है, हिंदू पूजे देहरा, हिंदू पूजे देहरा। देहरा का मतलब क्या होता है? देहरी से, देहरी होती है घर की जो देहरी, जब कहते हैं देहरी लांग के जाना, तो देहरी घर की होती है ना। तो हिंदू पूजे देहरा मुसलमान मसीद, मुसलमान मसीद और नाना सोई सेवियां जह दे रहना मसीद। इस प्रकार की पंक्तियां नामदेव जी की हैं। ठीक है, तो आपको विभिन्न एग्जाम्स में ये पंक्तियां देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, अगला प्रश्न है, जबकि जो उपयुक्त दोहा जो है बाबा लाल जी का है, है ना। उपयुक्त दोहा जो आपका आंसर था दा, तो वह दोहा किसका है? बाबा लाल का। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, उत्तरी भारत में भक्ति आंदोलन की त्रिमूर्ति कौन थे? तो कबीर, नानक और रैदास, ये त्रिमूर्तियों में गिने जाते हैं, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति काल के प्रमुख संप्रदाय एवं उनके प्रवर्तक का असंगत क्रम अर्थात गलत क्या है? उदासी संप्रदाय बाबा लाल का। जबकि उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? सिख संप्रदाय के प्रवर्तक गुरु नानक के पुत्र श्री चंद, जो उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं। तो यह गलत है, इसके स्थान पर क्या होगा? श्रीचंद। क्या होगा? श्रीचंद। जबकि ब्रह्म संप्रदाय के प्रवर्तक मध्वाचार्य, वहीं चैतन्य या गौड़ीय संप्रदाय के प्रवर्तक चैतन्य महाप्रभु, स्मार्त या दसनामी संप्रदाय के प्रवर्तक शंकराचार्य, वहीं उदासी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? गुरु नानक के पुत्र श्री चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति काल के प्रमुख संप्रदाय व उनके प्रवर्तक का असंगत क्रम अर्थात गलत कथन क्या है, गलत क्रम क्या है? कि निरंजनी संप्रदाय श्री चंद नहीं थे। श्री चंद किसके थे? उदासी के। श्री चंद उदासी संप्रदाय के। श्री चंद किसके थे? उदासी संप्रदाय के। वहीं जो निरंजनी संप्रदाय है इसके हैं हरिदास निरंजनी। कौन थे? हरिदास निरंजनी। वहीं सत्यपीर आपका आंसर हो जाएगा यह है। जबकि सत्यपीर संप्रदाय के प्रवर्तक अलाउद्दीन हुसैन, लालपंथी संप्रदाय के प्रवर्तक लालदास, वहीं सत्यनामी संप्रदाय के प्रवर्तक जगजीवन दास जी हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे इसी प्रकार की सीरीज जो कि आपको देखने को मिलेगी हमारे ss knowledge channel पर। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति काल के प्रमुख संप्रदाय एवं उनके प्रवर्तक का असंगत क्रम क्या है? तपस्वी संप्रदाय अग्रदास जी का यह असंगत है, आपका आंसर हो जाएगा आ। जबकि तपस्वी संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हैं? कीहलदास। कौन माने जाते हैं? कीहलदास। जबकि रसिक संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं अग्रदास जी। वहीं हरिदासी या सखी या टट्टी संप्रदाय जिसको बोला जाता है, तो इसके संप्रदाय माने जाते हैं टट्टी। टट्टी का मतलब यहाँ पर होता है टटिया। क्या? टटिया। टटिया जिसको बोलते हैं, या कह सकते हैं आप जानते होंगे शायद कि टटिया मीन्स होता है जो छान या झोपड़ी जिसको बोलते हैं हट, तो उसमें उसके जो नीचे साइड में लगाई जाती है उसको टटिया बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टटिया। तो यहाँ पर टट्टी का दूसरा अर्थ ना लेना।
हरिदासिया सखी या टट्टी संप्रदाय या टटिया संप्रदाय जिसको बोलते हैं, इसके प्रवर्तक हैं स्वामी हरिदास जी। वहीं स्वसुखी संप्रदाय के प्रवर्तक माने जाते हैं रामचरण दास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भक्ति काल के प्रमुख आचार्य, उनके दर्शन, उनके संप्रदाय का असंगत क्रम क्या है? असंगत क्रम है निम्बार्काचार्य, विशिष्टाद्वैत। जबकि संगत कथन क्या है, सही क्या है कि शंकराचार्य का संबंध था अद्वैतवाद से, जिनका कि संप्रदाय था दसनामी संप्रदाय। वहीं माधवाचार्य द्वैतवाद से संबंध था माधवाचार्य का, वहीं उनका संप्रदाय कहलाता है ब्रह्म संप्रदाय। जबकि वल्लभाचार्य जो कि शुद्धाद्वैतवाद से संबंधित हैं, वहीं उनका संप्रदाय कहलाता है पुष्टि मार्ग। जबकि निम्बार्काचार्य जो हैं वह द्वैतवाद से संबंधित हैं, वहीं उनका संप्रदाय कहलाता है सनकादि संप्रदाय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संत काव्य की प्रमुख प्रवृत्ति नहीं है, तो अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णन संत काव्य की प्रवृत्ति नहीं है। जबकि इसमें सही क्या है, संत काव्य की प्रवृत्ति क्या है कि निर्गुण की उपासना की गई, जाति पाति का विरोध भी किया गया, वहीं बहुदेववाद और अवतारवाद का खंडन भी संत काव्य में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जबकि और भी देख लेते हैं कि संत काव्य की प्रमुख प्रवृत्तियों में सबसे पहली है रूढ़ियों और आडंबरों का विरोध किया गया। विभिन्न प्रकार के जो आडंबर होते थे, विभिन्न प्रकार की जो धार्मिक रूढ़ियाँ, जातिगत रूढ़ियाँ विद्यमान थी समाज में, तो वह संत काव्य की प्रमुख प्रवृत्ति थी। उनका विरोध वहाँ पर किया गया था विभिन्न रचनाओं के माध्यम से, जो कि संत काव्य के प्रमुख कवियों ने अपनी रचनाओं में दर्शाया। वहीं दूसरी रहस्यवाद की भावना उसमें दिखाई देती है उनकी रचनाओं में, संत काव्य की कवियों की रचनाओं में। वहीं सूफी मत का प्रभाव भी संत काव्य की रचनाओं में दिखाई देता है। वहीं नेक्स्ट है नारी के प्रति उपेक्षापूर्ण दृष्टिकोण। नारी के प्रति उपेक्षा भाव का दृष्टिकोण रखा जाता था, ऐसा भी संत काव्य में देखा गया है। वहीं विरह की मार्मिक उक्तियाँ, विरह की मार्मिक उक्तियाँ, मर्म को भेद देने वाली उक्तियाँ वहाँ पर दिखाई देती हैं। कहाँ पर? संत काव्य में। नेक्स्ट है गुरु की महत्ता, अर्थात गुरु की महिमा, गुरु की महत्ता मीन्स महिमा का वर्णन यहाँ पर देखने को मिलता है। वहीं माया के प्रति सचेत भी रहने को कहा गया है संत काव्य में, तथा भजन तथा नाम स्मरण का महत्व प्रतिपादित किया गया है। अगला देख लेते हैं, समाज सुधार की भावना। समाज सुधार की भावना संत काव्य की प्रमुख विशेषता रही है कि समाज को एक सुधारने का प्रयास संत काव्य की रचनाओं में मिलता है, जिन्होंने संत कवियों ने समाज को सुधारने का बहुत ही ज़्यादा प्रयत्न किया है। अगला देख लेते हैं मुक्त काव्य रचना। मुक्तक काव्य रचना जो कि प्रबंध काव्य और मुक्तक काव्य। तो संत समाज में जो आपके दोनों काव्यों में से मुक्तक काव्य की रचना देखने को मिलती हैं। वहीं सदुक्कड़ी भाषा का प्रयोग, किसका? सदुक्कड़ी भाषा, जो कि जैसे कि कहते हैं बिहारी जी ने आदि ने दर्शाई थी सदुक्कड़ी भाषा या पंचमेल खिचड़ी जिसको कहा गया, तो उस भाषा का प्रयोग भी यहाँ पर देखने को मिलता है। किसमें? संत काव्य में। नेक्स्ट है रामानंद के 12 शिष्य माने जाते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं। कितने? 12। निम्नलिखित में से कौन रामानंद के शिष्यों में नहीं आते? तो ये हैं अक्षर अन्य। अक्षर अन्य रामानंद के शिष्यों में नहीं आते, जबकि सुखानंद आते हैं, अनंतानंद आते हैं, वहीं अनंतानंद आते हैं और भावानंद आते हैं। आपका आंसर हो जाएगा अक्षरण्य। जबकि देख लेते हैं 12 शिष्यों को। सबसे पहला नाम है जिनका कि है सुखानंद। क्या? सुखानंद। दूसरा नाम है अनंतानंद, तीसरा नाम है भावानंद, चौथा है नरहर्यानंद, वहीं नेक्स्ट है सुरसुरानंद, नेक्स्ट है सुरसुरी और पद्मावती। ध्यान रखना दोस्तों कि रामानंद के 12 शिष्यों में दो केवल शिष्या थीं, एक का नाम था सुरसरी और दूसरी का नाम था पद्मावती। नेक्स्ट है धन्ना और पीपा, फिर सैन, उसके बाद कबीर और उसके बाद रैदास जी का नाम आता है। तो ये भी याद रखें कि सबसे पहले थे सुखानंद और सबसे अंतिम थे रैदास, कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रमुख साहित्यकार और उनके कथन से संबंधित असंगत क्रम छांटना है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कबीर का प्रादुर्भाव एक घटना है, हमें छांटना है असंगत क्रम। सबसे ज़्यादा क्वेश्चनों में या एग्जाम में यही देखने को मिलता है कि संगत क्रम क्या है, असंगत क्रम क्या है, है ना। तो कबीर का प्रादुर्भाव एक घटना है। हिंदी भक्ति भाव का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कर्ता, तो यह कथन था डॉक्टर बच्चन सिंह का। किसके बारे में? कबीरदास जी के बारे में। कबीर का प्रादुर्भाव एक घटना है, ऐसा मानना था। हिंदी भक्ति भाव का प्रथम क्रांतिकारी पुरस्कारकर्ता जिसको बोल सकते हैं, तो इस प्रकार का कथन था डॉक्टर बच्चन सिंह का। वहीं यह बात सही है, जबकि गलत क्या है कि संत मत के समस्त कवियों में कवि कबीर सबसे अधिक प्रतिभाशाली एवं मौलिक थे, इस प्रकार का मानना आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का नहीं था।
है ना। तो किसका मानना था देख लेते हैं, डॉक्टर नगेंद्र का कथन में का आंसर दिया है। तो संत मत के समस्त कवियों में कबीर सबसे अधिक प्रतिभाशाली एवं मौलिक थे, इस प्रकार का कथन है डॉक्टर नगेंद्र का। किसका? डॉक्टर नगेंद्र का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वहीं नेक्स्ट आपका जो पंक्ति है कि वे सिर से पैर तक मस्त मौला, स्वभाव से फक्कड़ फकीर थे, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का मानना है। वहीं भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था, वे वाणी के डिक्टेटर थे, इसी प्रकार का कथन का मानना आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का था, जैसा कि आप सभी जानते हैं। नेक्स्ट है अगला क्वेश्चन, तो प्रमुख साहित्यकार और उनके कथन से संबंधित असंगत क्रम बताना है। असंगत मीन्स गलत क्रम क्या है? तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कबीर का व्यक्तित्व इतना प्रभावशाली था कि उनके विचारों के आधार पर एक संप्रदाय चल पड़ा जिसे संत संप्रदाय की संज्ञा मिली थी। हिंदी साहित्य कोश का भाग 1 है, जिसमें कहा गया कि कबीर का व्यक्तित्व इतना प्रतिभाशाली या प्रभावशाली मान सकते हैं था कि उनके विचारों के आधार पर, अर्थात उन्हीं के विचारों के आधार पर एक संप्रदाय चल पड़ा जिसे संत संप्रदाय की संज्ञा मिली थी। इस प्रकार का मानना था हिंदी साहित्य कोश भाग 1 का। वहीं नेक्स्ट, यह बात सही है। नेक्स्ट है, कबीर रहस्यवादी संत और धर्मगुरु होने के साथ साथ भाव प्रवण कवि भी थे। तो इस प्रकार का कथन है डॉक्टर नगेंद्र का, जो कि सही है। जबकि आपका गलत क्या हो जाएगा, हिंदी साहित्य के 1000 वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, तुलसीदास। तो आचार्य शुक्ल का इस प्रकार का कथन है जो कि गलत है। इस प्रकार का मानना था हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। किसका? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का मानना था। यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा? यह आपका आंसर हो जाएगा, जो कि इस प्रकार का कथन जो है, क्या कथन कि हिंदी साहित्य के 1000 वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। महिमा में यह व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंदी जानता है, तुलसीदास। तो आचार्य शुक्ल का कथन नहीं है यहाँ पर, यह किसका कथन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। नेक्स्ट पंक्ति जो है कि तुलसी को छोड़कर हिंदी भाषी जनता पर, तुलसी को छोड़कर हिंदी भाषी जनता पर कबीर के समान या उनसे अधिक प्रभाव किसी कवि का नहीं जान पड़ता। डॉक्टर श्याम सुंदर दास का इस प्रकार का कथन है कि तुलसी को छोड़कर हिंदी भाषी जनता पर कबीर के समान या उनसे अधिक प्रभाव किसी कवि का नहीं जान पड़ता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं संत हरिदास निरंजनी की रचना नहीं है, तो क्या नहीं है? रहे रासा। रहे रासा संत हरिदास निरंजनी की रचना नहीं है, तो किसकी है? यह रचना गुरु नानक की है। किसकी? गुरु नानक की। वहीं बात कर लेते हैं किसकी? संत हरिदास की निरंजनी की जो रचनाएं हैं, जिनमें एक हो जाएगी संग्राम जोग ग्रंथ, एक हो जाएगी पूजा जोग ग्रंथ, वहीं समाधि जोग ग्रंथ। अर्थात सबके पीछे क्या लगा है? जोग ग्रंथ। आप जान सकते हैं कि जोग का संबंध संत हरिदास निरंजनी से, ठीक है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिख धर्म के प्रवर्तक प्रमुख संत गुरु नानक की रचना नहीं है। कौन सी नहीं है? इस प्रकार के क्वेश्चन आपको ढंग से पढ़ने पड़ते हैं, क्योंकि DSSSB जैसा एग्जाम हम अगर वहाँ पर अपने आपको देखने को मिलता है तो उसमें क्या है, हमें थोड़ी सी जल्दी रहती है, तो इस प्रकार के नहीं के क्वेश्चन को हम भूल जाते हैं, या संत गुरु नानक की जो रचना है तो उस पर ही हम निशान लगा देते हैं, जबकि इसमें पूछी कौन सी गई है? संत गुरु नानक की रचना नहीं है, तो हंस प्रबोध ग्रंथ रचना संत गुरु नानक की नहीं है। सिख धर्म के प्रवर्तक थे, उनकी रचनाएं कौन कौन सी हैं? एक तो जपुजी है, एक नसीहतनामा है, एक असादी बार है। जबकि हंस प्रबोध जो ग्रंथ है, जो आपका आंसर है, यह किसकी रचना है? हरिदास निरंजनी की रचना है। किसकी? हरिदास निरंजनी की रचना है। हंस प्रबोध ग्रंथ की रचयिता कौन है? निरंजनी दास। तो इसी प्रकार के हम लगभग 20-22 क्वेश्चन डेली आपके अपने चैनल ss knowledge पर प्रैक्टिस कराते हैं। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, और क्वेश्चन सीरीज अगर पसंद आ रही हो और नेक्स्ट क्वेश्चन सीरीज चाहने के लिए कृपया वीडियो को लाइक करें। इस आपके मोटिवेशन से हम नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुंचा पाएँ। सो गाइस, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए। Thank you, धन्यवाद।